भारत इस वक्त कोरोना वारिस की भयानक लहर का सामना कर रहा है हर बदलती दिन के साथ देश में कोरोना के नए मामलों का रिकॉर्ड तूटता ही जा रहा है बीते 24 घंटों में भी भारत में रिकॉर्ड तोड़ के केस सामने आए है सोमवार को भारत में कुल 3.52 लाग कोरोना के नए केस दर्च के गए है जो अब तक दुनिया में सबसे बड़ा आँकड़ा है वहीं बात करें तो कोरोना के नए स्ट्रेंड के प्रिटेंज साउथ अफरिकी और ब्राजिली वेरिंट के मामलों की तो स्वासन विभाव के अनुसार सौमवार को 300 नए मामले, मंगलवार को 500 नए मामले, बूदवार को 200 नए मामले, गुरुवार को 500 नए मामले, शुक्रवार को 400 नए मामले, शनिवार को 700 नए मामले, रविवार को 800 नए मामले और आज यानिकी सोंवार को 500 नए मामले सामने आए हैं जिस देश में संक्रमितों की संख्या 12,235 से 12,735 हो गई है जहां पहले 5 या 10 नए स्ट्रेन के मामले सामने आ रहे थे अब वो 400 से 500 कम नहीं आ रहे जो डराने वाली बात है केंद्रि स्वास्य मंत्राडे ने आज सोंवार को ये जानकारी दी इसमें हर मरीज को संबंध राज सरकारों द्वारा निर्धारित स्वास्य देखबाल संस्थानों में अलग-अलग कमरों में रखा गया है उनके करीबी संपर्क में रहे लोगों को भी प्रिधिक रखा गया है संपर्क में आए सहयात्रियों परिवार में संपर्क में आए लोगों और अन्यका पता लगाने की व्यापक धर पर कोशिश की जा रही है तो दोस्तों आपकी क्या राएं हैं इस खबर के बारे में कमेंट सेक्षिन में लिखके हमें जरूर बताएं ताथी वीडियो को लाइक करें फिरिंज और फैमली के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद